दोस्तों, कोरोना लॉकडाउन का तो आप अच्छी तरीके से पालन कर ही रहे होंगे, क्योंकि आपको भी पता है कि बीमारी कितनी जानलेवा है। और आज हम एक और डिज़ास्टर या प्रलय जिसे कहते हैं अर्थक्वेक, वॉल्केनिक इरप्शंस, इन सब चीज़ों के बारे में अपनी इस वीडियो में बात करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल मिस्टर सनलाइट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और अच्छी लगे वीडियो तो लाइक और शेयर करेगा। पूरी वीडियो देखिएगा अंत तक, क्योंकि अर्थक्वेक जैसा कि आप जानते होंगे एक दो घंटे में ही काफ़ी लोगों की जानें ले लेता है। वही हाल वॉल्केनिक इरप्शंस का भी है कि जब ये ज्वालामुखी फटता है तो ऐसे ही कुछ कारनामे करता है। दोस्तों, आप लोग सोच रहे होंगे तो मैं इस वीडियो में आपको क्या अलग बताने वाला हूँ, क्योंकि ये सब तो आपको पता ही है। मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि अर्थक्वेक कैसे ओरिजिनेट होती हैं। अर्थक्वेक की तीन फॉर्म्स होती हैं, तीन वेव्स के फॉर्म में निकलती हैं। पहली वेव है पी वेव, एस वेव और फिर ग्राउंड मोशन, जो कि जिसे हम अर्थक्वेक कहते ही हैं। दोस्तों, पी वेव जैसा कि आप देख रहे होंगे बहुत ही फास्ट होती है और हम इंसान इसे डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं, लेकिन अगर हम इसे डिटेक्ट कर लें तो हम अपने आप को तो बचा ही सकते हैं, बल्कि पूरी ह्यूमन सोसाइटी को और उस पूरे रीजन को भी बचा सकते हैं। लेकिन पी वेव के बारे में हमारे जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है उनको कुछ ही दो मिनट या तीन मिनट पहले पता चलता है, और कुछ क्योंकि ह्यूज पॉपुलेशन को बचाने के लिए दो या तीन मिनट बहुत कम है, इसलिए अर्थक्वेक से हम ज़्यादा रेस्क्यू नहीं कर पाते हैं। लेकिन बहुत ही अच्छी खबर आ रही है national aeronautic space agency NASA से, जिन्होंने एक बहुत ही अच्छा मिशन अपना लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसका नाम है सी I R S. इसका मतलब cabinet CubeSat imaging radar for earth sciences, इसकी पूरी डेफिनेशन है और इसको सी I R S mission के नाम से जाना जाता है, C I R E S mission के नाम से जाना जाता है। ये मिशन इसलिए हेल्पफुल है क्योंकि इसके अंदर interferometric synthetic aperture radar system लगा होगा, जो कि हेल्प करेगा हमको ये पहचानने में कि दो पोजीशन में क्या-क्या चेंज आ रहे हैं कुछ समय बाद। पहले ये क्या करेगा, दो इमेजेस लेगा। देखिए अभी आपको फ़ोटो दिखेगी, हाँ ये देखिए, इसमें पहले इमेज में आपको ये बताएगा कि ग्राउंड में कोई अपलिफ्टमेंट नहीं है, लेकिन कुछ देर बाद ग्राउंड में अगर कुछ अपलिफ्टमेंट हो जाएगी तो, तो इसे डिटेक्ट कर लेगा और हमें दो फ्रेम्स के अंदर डिफरेंस बताएगा कि फ्रेम वन और फ्रेम टू में क्या डिफरेंस है, और उस हिसाब से ये रिपोर्ट अपनी देगा हमारे जो हम ग्राउंड लेवल पे साइंटिस्ट बैठे होंगे उन्हें, और फिर वहाँ से एनालाइज करेंगे कि इस रीजन में अभी क्या भूकंप आने वाला है या नहीं आने वाला है। अगर वॉल्केनिक इरप्शन पास में है तो वॉल्केनिक इरप्शन आ सकते हैं। 2018 में दोस्तों इससे पहले टेस्ट किया गया था बाय एन एयरक्राफ्ट, लेकिन एयरक्राफ्ट की क्या मजबूरी होती है कि बार-बार हम अपना फ्यूल लगा के एयरक्राफ्ट को ऊपर तो भेजेंगे नहीं, और इसे टेस्ट किया गया था हुआई के एक वॉल्केनिक इरप्शन के अंदर, वॉल्केन वोल्केनो जिसका नाम है किलावा, आप इसे नेट में भी सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों आप बेसिकली होगा क्या, बेसिकली दोस्तों ये होगा कि हम पूरा एक नेटवर्क बिछा देंगे, पूरा एक सेटेलाइट्स का, जैसे कि आपको दिख रहा होगा पूरा वेब बिछ जाएगा और अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स में ये वेब काम करेगा।
जैसे कि मान लीजिए अफ्रीका में एक लग जाएगा, नॉर्थ अमेरिका, ऐसे करके नासा इसमें लगाएगा, आगे आने वाले काम करेगा। लेकिन अगर हमें बात करनी है तो हमें ये बात करनी पड़ेगी कि इंडिया को इससे, अब इंडिया को सीखना क्या चाहिए। इंडिया को भी खुद का एक C I R E S mission launch करना चाहिए, क्योंकि अगर हमने ये किया तो हमारी जो एक सॉफ्ट पावर तो डेवलप होगी ही, और हमारे जो आसपास के नेबरहुड कंट्रीज़ हैं वो भी हम हमारे ऊपर रिलाई करने लगेंगे। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि अगर हम इसे छोटे स्केल पे, अगर हम मान लीजिए साउथ एशियन कंट्रीज़ के स्केल पे ही अगर इसको सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं तो काफ़ी कंट्रीज़ हमारे लिए एक फ्रेंडशिप रिक्वेस्ट भेजेंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर डिज़ास्टर ऐसा आ गया उनकी कंट्री में तो इंडिया उन्हें वार्निंग दे सकता है। तो इसलिए हमारी सॉफ्ट पावर इंक्रीज़ होगी और हमारे आने वाले टाइम पे हमसे कोई इतनी जल्दी दुश्मनी नहीं मोलेगा, या फिर ये मान लीजिए कि हमसे सब फ्रेंडशिप कंट्रीज़ की तरह ही रहेंगे और आ, बिल्कुल एक सुप्रीम लीडर की तरह इंडिया उभरेगा अगर ऐसा कुछ हो जाता है। सो, मैं होप करता हूँ आपको ये एनालिसिस पसंद आया होगा। मेरी तरफ से जो बिल्कुल जानकारी दी है पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.